What's up guys this is Rachit from Rachit useful tips. मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो ले आया हूँ। Know everything about research associate job profile. Research associate जो job profile है उससे रिगार्डिंग ये पूरी वीडियो है। इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि जनरली क्या क्या राउंड्स होते हैं और जो इंटरव्यू होता है उसमें क्या चेक करता है, प्लस इस job profile के अंदर एक्चुअली में करना क्या होता है। So let's start this video. इसका जो इंटरव्यू प्रोसेस होता है जनरली उसमें तीन राउंड होते हैं। एक वर्सन राउंड होता है जिसमें आप एक्सेल पार्ट हटा रही है, एक्सेल पार्ट ये चेक नहीं करते क्योंकि आपके जॉब में भी कम एक्सेल यूज़ होता है। दूसरा होता है ग्रुप डिस्कशन, जिसमें ये आपका बस इंग्लिश चेक करते हैं और आपकी कर्टसी चेक करते हैं, आपकी पोलाइटनेस चेक करते हैं। तीसरा होता है टेलीफोनिक राउंड। टेलीफोनिक राउंड में बेसिकली जो चीज़ चेक करना चाहते हैं आपकी इंग्लिश कितनी फ्लुएंस है, आप कितने पोलाइटनेस बात कर लेते हो, आप कितने मतलब आपकी वॉइस की पिच कैसी है, कैसे आप साउंड करते हैं एक्चुअली में, whether you sound polite और not, whether you sound clear और नॉट, ये चेक करना चाहते हैं। सो job profile में बेसिकली करना क्या होता है कि सबसे पहले जान लीजिए इस job profile में आप कुछ महीने दिन में काम करेंगे, कुछ महीने रात में, depending upon company requirement, company की जो रिक्वायरमेंट है। इसमें बेसिकली जब भी, भी कोई एक नया प्रोजेक्ट आता है तो कंपनी आपको ट्रेनिंग देती है, तीन या चार दिन की ट्रेनिंग देती है कि आपको किन लोगों को पिच करना है, आपके क्या कौन क्लाइंट्स होंगे, कैसे पिच करना है, क्या पूछना है, कैसे पूछना है, उनको कैसे परसुएट करना है कि वो अपना बिजी शेड्यूल में से पंद्रह बीस मिनट निकाले आपके लिए और आपके जो क्वेश्चंस पूछ रहे हैं उनका वो रिप्लाई दे, ऑनेस्ट रिप्लाई दे। सो, काफ़ी सारे क्लाइंट्स को प्राइवेसी की दिक्कत होती है तो कंपनी अपनी तरफ से एक प्राइवेसी मेल भेजती है उनको आ, ये क्लेम करने के लिए कि आपकी आइडेंटिटी प्राइवेसी रखी जाएगी। तो फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के तौर पे आपको समझाता हूँ। मान लीजिए सैमसंग को पता लगाना है कि डायरेक्टर लेवल पे, डायरेक्टर लेवल पे कितने लोग सैमसंग का मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, तो आपके पास एक लिस्ट आ जाएगी, कॉन्टैक्ट डिटेल्स आ जाएंगे। आ, ये job profile में आपको इंटरनेशनली भी कॉल करना सकता है जिसका पेमेंट कंपनी करती है। इस job profile की रिक्वायरमेंट में बेसिकली दो चीज़ें, आपके पास दो चीज़ होनी चाहिए, एक लैपटॉप और एक मोबाइल। और जो लाइंस प्रोवाइड होती है फॉरेन में कॉल करने के लिए, ये सब कंपनी प्रोवाइड करती है, इसमें आपको कुछ भी खर्च नहीं करना है। फॉर तो आप ना फॉर एग्जांपल जैसे मैं बता रहा था कि सैमसंग को पता लगाना है कि डायरेक्टर लेवल पे बेसिकली कितने लोग यूज़ करते हैं, तो आप कुछ रैंडम आपको लिस्ट मिल जाएगी लोगों को कांटेक्ट करने के लिए। आप उनको दिन एक दिन में तीन बारी कांटेक्ट कर सकते हैं, मतलब कॉल कर सकते हैं। और या फिर फॉरेन में जितने भी आप किसी को जब किसी को कॉल करेंगे उन पर एक वॉइस मैसेज होता है, वॉइस मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो एक दिन में तीन बारी आप ये चीज़ कर सकते हैं और उनको तीन दिनों तक आपको फॉलो अप करना होता है। ये मोस्ट ऑफ द कंपनी का प्रोसेस होता है। अगर तीन दिन तक उन्होंने कुछ रिप्लाई नहीं किया तो आप उस लीड को डेड मानते हैं। बेसिकली एक दिन में आपको हंड्रेड लोग, मोर देन हंड्रेड लोगों को कॉल करनी पड़ती है और आपसे कंपनी ये उम्मीद करती है कि आप एटलीस्ट वन इंटरव्यू तो लाएं आप, ये कंपनी आपसे उम्मीद रखती है, ठीक है।
और जैसे आपने पूछ लिया, और जो कंपनी होती है सामने वाले जो इंटरव्यू को परसुएट करने के लिए कि वो अपने बिजी शेड्यूल में से 15-20 मिनट निकाले, कि ये लोग छोटे लोग नहीं है। जब भी आप किसी से बात करेंगे मैनेजर लेवल पे या वाइस प्रेसिडेंट लेवल पे या प्रेसिडेंट लेवल से, so they don't have so much time. तो कंपनी एक अपनी तरफ से इंसेंटिव देती है, एक वाउचर देती है। मैनेजर लेवल पे अक्सर नहीं मिलता या मिलता तो छोटा मिलता है, उसके ऊपर वाले लेवल पे हमेशा ही मिलता है। एक कुछ फोर्टी टू फिफ्टी डॉलर का वाउचर होगा जो उनके लिए कुछ नहीं होता, फोर्टी फिफ्टी डॉलर उतने बड़े आदमी के लिए, बट एज अ उन्होंने टाइम दिया तो हम भी कंपनी तरफ से एक सेकेंडरी वो करते हैं कि उनको मिलना चाहिए, कि हम भी we also respect their time, तो ये उस चक्कर में दिया जाता है as a feeling of courtesy. तो ये जो डेटा आप निकालते हैं सौ कॉल करके क्वेश्चन पूछ के कि आप ये एक क्वेश्चन है जो मिला होता है लोगों से पूछे, इसको बोलते हैं हम प्राइमरी रिसर्च। तो होता क्या है, ये आपकी जॉब का फर्स्ट चीज है। एक होती है सेकेंडरी रिसर्च। सेकेंडरी रिसर्च कब करते हैं, जब जैसे आपके आपके कंपनी के जब जैसे किसी कंपनी के क्लाइंट्स यूएस में मैक्सिमम क्लाइंट्स, और आप भी जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो वो यूएस के, मान लीजिए यहाँ पे बर्फ बर्फ पड़ गई है और बंद हो गया सब कुछ, तो उसके बाद ये सेकेंडरी रिसर्च जो होती है जिसमें हाँ इंटरप्रेट करना होता है, इससे पहले आपके कंपनी वाले कर रहे थे, आपको नहीं करना था, आप बस बैठे हुए थे। जब ये पूरा बंद हो जाता है, जब आपका प्राइमरी रिसर्च आप कर ही नहीं सकते, आप किसी को कॉल कर ही नहीं सकते, तो कंपनी आपको पूरा डेटा सेकेंडरी रिसर्च के लिए देता है। तो उसमें आप कई सारी इंटरव्यू सुनते हैं और इंटरप्रेट करके एक अपना रिजल्ट देते हैं कि हाँ ये ऐसा है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बताया था कि वाइस प्रेसिडेंट डायरेक्टर लेवल पे कितने लोग सैमसंग यूज़ करते हैं, तो आप कई सारे hundreds of hundreds and thousands of interviews सुनेंगे और फिर डिड्यूस करेंगे कि इतने लोगों ने बोला कि हम यूज़ करते हैं, इतने लोगों ने ये यूज़ करते हैं, इसलिए हम फाइनल ये बोलते हैं कि सैमसंग का यूज़ होता है कि नहीं होता। So I hope you find this video useful. Do like this video and share this video and share with someone who actually needs this to see this video, and do subscribe to my channel. Thank you.